How many bench you see?
Four.
Very good.
I'm thinking.
Hello everyone, welcome back to my channel. मैं यहाँ बिल्कुल ठीक हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप भी अपनी फैमिली के साथ अच्छे होंगे। वैसे आज मैंने अपने व्लॉग की शुरुआत की है अर्ली मॉर्निंग से। सो अपने पूरे दिन की रूटीन के अलावा आज मैं आपके साथ कुछ मज़ेदार मील रेसिपी शेयर करूँगी। साथ ही पिछले कुछ व्लॉग्स में अपने कमेंट के थ्रू आपने मुझसे कुछ सवाल पूछे हैं जिनके जवाब मैंने इसी व्लॉग में देने की पूरी कोशिश की है। सो I hope आपको आज का ये सिंपल और प्यारा सा व्लॉग पसंद आए। हाय मोनिका, I hope कि आप अच्छे होंगे। आपने बताया कि आपको भी मेरी तरह लोअर बैक से लेकर पैरों में दर्द रहता है। सो, फिलहाल तो अपने इस प्रॉब्लम के लिए मैं ऑर्थोपेडिक से मिल रही हूँ, लेकिन ऑर्थोपेडिक से मिलने से पहले मैं अपने प्राइमरी डॉक्टर के पास ही गई थी। उनसे अपनी सारी प्रॉब्लम शेयर की और उनके कहने पर पहले मैंने अपना ब्लड टेस्ट करवाया कि कहीं आयरन या कैल्शियम वगैरह की कमी ना हो, लेकिन सब कुछ ठीक था और सारे ब्लड रिपोर्ट्स भी नॉर्मल ही आए। सो, मेरे प्राइमरी डॉक्टर ने ही मुझे ऑर्थोपेडिक से मिलने की सलाह दी। सो, उनके ही कहने पर मैंने अपने लोअर बैक और हिप्स एरिया का अल्ट्रासाउंड करवाया, लेकिन अल्ट्रासाउंड में भी कोई प्रॉब्लम नज़र नहीं आई, सारे ही रिपोर्ट्स नॉर्मल थे। सो, मेरे ऑर्थोपेडिक ने कहा कि जहां तक उन्हें लगता है मुझे पिंच नर्व की प्रॉब्लम हो सकती है, जो कि आफ्टर प्रेगनेंसी यहाँ यू एस में कॉमन है। सो, उन्होंने मुझे कम से कम छः हफ्तों के लिए फिजियोथेरेपी लेने की सलाह दी कि शायद उसी से मुझे आराम मिल जाए, लेकिन अगर फिजियोथेरेपी लेने के बाद भी दर्द कंटिन्यू होगा then मुझे एम आर आई करवाना होगा। और यहाँ अगर मेरे केस में बिना फिजियोथेरेपी के एम आर आई करवाएंगे तो हमारा इंश्योरेंस एम आर आई के एक्सपेंस कवर नहीं करेगा। सो, फिलहाल तो आजकल मैं वीक में दो बार फिजियोथेरेपी ले रही हूँ। बाकी मेरे एम आर आई की जो भी अपडेट होगी आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। अभी मॉर्निंग के सेवन थर्टी हो रहे हैं और आज मैं ब्रेकफास्ट में बना रही हूँ मेथी के थेपले, साथ ही तुरई की सब्जी बनाऊंगी। वैसे मेथी मैंने एक दो दिन पहले ही बिना धोए साफ करके फ्रिज में रख दिए थे। सो अभी थेपले बनाने से पहले बस मुझे मेथी को अच्छी तरह धोकर बारीक कट करना था। सो थेपला बनाने के लिए यहाँ मैंने एक कप गेहूं के आटे के साथ वन फोर्थ कप बेसन लिया है। यहाँ मेथी भी अराउंड एक कप तक होगी। साथ ही मैंने वन फोर्थ कप दही, थोड़ी सी कसूरी मेथी, एक चम्मच सफ़ेद तिल और स्वाद अनुसार हल्दी, मिर्च और नमक ले लिया। साथ ही कद्दूकस किया हुआ जिंजर और गार्लिक आटे में ऐड कर हमें सॉफ्ट डो बनाकर तैयार करना है। डो जितना सॉफ्ट होगा हमारे थेपले उतने ही नरम बनकर तैयार होंगे। सो यहाँ डो पर तेल लगाकर मैंने गूंथे हुए आटे को दस से पंद्रह मिनट के लिए ढककर रख दिया और मीनवाइल मैं यहाँ सब्जी में तड़का लगा रही हूँ। सो तुरई की सब्जी मैं यहाँ बहुत ही सिंपल तरीके से बिना किसी मसाले की बना रही हूँ। बस तेल में जीरा राई के साथ दो हरी मिर्च और करी लीव्स का तड़का लगाना है। साथ ही तड़के में अराउंड एक टेबलस्पून कद्दूकस किया हुआ लहसुन ऐड कर ले। That's it. और हमें सब्जी में कोई मसाला नहीं डालना है। बस अब जैसे ही लहसुन लाल हो जाए तुरई की सब्जी तड़के में ऐड कर ले।
Then सब्जी को तड़के में अच्छी तरह मिलाकर मीडियम से तेज आंच पर ढककर तीन से चार मिनट के लिए हमें सब्जी को पकाना है। वैसे पकाते वक्त तुरई की सब्जी से काफ़ी पानी निकलता है तो सब्जी गलकर बहुत ही थोड़ी बनेगी। सो एक दो बार सब्जी को बीच में चलाते हुए पकाएं। केवल दस मिनट में हमारी सब्जी बनकर तैयार हो जाएगी। जी हाँ, ये सब्जी बहुत ही जल्दी बनती है। तो अब जैसे ही सब्जी गल जाए और सब्जी से निकला हुआ पानी ड्राई हो जाए, सब्जी में स्वाद अनुसार नमक मिला ले। साथ ही ऊपर से थोड़ा हरा धनिया भी डाल दे। लीजिए, तुरई की झटपट सी सिंपल और स्वादिष्ट सब्जी बनकर तैयार है। सब्जी बनाकर अब मैं यहाँ थेपले बना रही हूँ। सो अराउंड डेढ़ कप आटे में आपके आठ से नौ छोटे साइज़ के थेपले बन जाएंगे। और अगर आप पराठों से कंपेयर करो तो थेपले थोड़े पतले ही बनते हैं। सो मीडियम से तेज़ आंच पर दोनों तरफ अच्छे से घी में सेक कर मैंने यहाँ थेपले बनाकर तैयार कर लिए। इन्हें ज़्यादा नहीं सेकना होता वरना थेपले सॉफ्ट नहीं बनेंगे। सो अराउंड एट थर्टी तक मैंने अपना ब्रेकफास्ट बना लिया था। वैसे बच्चे तो सिर्फ पराठे खाने वाले थे, लेकिन हमारे लिए मेथी के थेपले और सब्जी के साथ मैंने थोड़ी दही भी ले ली थी। जब मैं ब्रेकफास्ट बना रही थी, स्मैन ऑलरेडी सोकर उठ गया था। सो मेरे हस्बैंड ने उसे रेडी कर दिया और फिलहाल यहाँ मैंने स्मैन को उसकी मॉर्निंग मिल्क के साथ मफ़िन दिया है। ये होममेड मफ़िन है, मैंने एक दो दिन पहले ही बनाए थे। क्यों उठा दिया आपने भैया को? मेरे दोनों बच्चों में से एक भी बच्चा अगर सुबह जल्दी उठ जाए तो मजाल है कि दूसरा उसे सोने देगा। यहाँ स्मैन अपनी पूरी कोशिश कर रहा है कि वह अयांश को उठा दे, बट अयांश को स्टिल सोना था तो मैं स्मैन को अपने साथ नीचे ले गई कि थोड़ी देर अयांश और सो ले। आ जाओ नीचे खेलेंगे बिट्टू। सो अराउंड नाइन थर्टी तक अयांश भी उठ गया था तो उसे रेडी कर फिलहाल मैंने दोनों बच्चों को ब्रेकफास्ट दे दिया। वैसे अयांश के लेट उठने की वजह से आज मुझे उसकी मॉर्निंग मिल्क स्किप करनी पड़ी, वरना तो बच्चों को ब्रेकफास्ट करने में लेट हो जाता। अब पहले बच्चे ब्रेकफास्ट कर ले, then एक आध घंटे बाद मैं अयांश को उसकी मिल्क दे दूँगी। किचन मैंने क्लीन कर लिया है और यहाँ बस थोड़ी बहुत लंच बनाने की तैयारी कर रही हूँ। आज लंच में चने की दाल बनेगी। सो दाल को मैंने मॉर्निंग में ही भिगा लिया था। फ़िलहाल तो उसमें हल्दी नमक के साथ थोड़ा पानी मिलाकर कुकर में बॉईल होने के लिए रख रही हूँ और दाल अच्छी तरह पक जाए इसलिए मीडियम आंच पर कुकर की चार से पाँच सीटियाँ ले लूँगी। और I think so आपने डोमिनोज़ के वीडियो देखे होंगे, यूट्यूब पर काफ़ी पॉपुलर होते हैं। सो स्मैन को डोमिनोज़ के वीडियो देखना अच्छा लगता है, इसलिए उनके डैडी ने अमेजोन से दोनों बच्चों के लिए डोमिनोज़ के कुछ पीसेस ऑर्डर किए थे। सो बच्चों को डोमिनोज़ से एक बड़ा पैटर्न बनाना था जो उनसे बन नहीं रहा था। सो मैं भी यहाँ उनकी हेल्प करने लग गई, लेकिन then हमेशा की तरह स्मैन की मस्तियाँ शुरू हो गई और खेलते खेलते उसने यहाँ से वहाँ जंप करना शुरू कर दिया एंड then सीधे काउच पर जाकर गिरा है। तो आप जो सामने काउच देख रहे हो उसका वुड जस्ट मैन के आंखों में लगने से बचा है, फिर भी उसके सिर में चोट आ ही गई।
और आंखों के नीचे आपको भी थोड़ी सी स्वेलिंग दिख रही होगी। सो स्वेलिंग कम हो जाए इसलिए फ़िलहाल मैं यहाँ स्मैन के चोट पर आइस पैक लगा रही हूँ। इससे स्वेलिंग बहुत ही जल्दी कम हो जाती है, प्लस दर्द में भी उसे काफ़ी रिलीफ मिल जाएगा। सो बस ऐसे ही होते हैं बच्चे, कितना भी मना करो सुनेंगे नहीं, मस्ती करते रहेंगे और जब उन्हें चोट लग जाए उनसे ज़्यादा तकलीफ़ हमें ही होती है। स्मैन अभी ठीक है और बच्चे स्टिल डोमिनोज से खेल रहे हैं, तो मैंने सोचा कि अब लंच बनाना शुरू कर दूँ वरना लेट हो जाएगा। ऑलरेडी ग्यारह बज गए हैं। सो यहाँ मेरी दाल बॉयल हो गई है और रोटी बनाने के लिए मैंने आटा भी गूंद कर रख दिया है। बस अब सब्जी कट करने से पहले मैं बच्चों को फ्रूट दे दूंगी। वैसे भी अराउंड इस समय मेरे हस्बैंड अपने वर्क से थोड़ा ब्रेक ले लेते हैं, सो अब फ्रूट खाकर बच्चे थोड़ा टाइम अपने डैडी के साथ बाहर स्पेंड करेंगे और मीनवाइल मैं बनाऊंगी अपना स्पेशल लंच। सो यहाँ मैं बना रही हूँ कच्चे आम का गुरम्मा। I think so इसे आम की लौंच भी कहते हैं। तो इसे बनाने के लिए यहाँ मैंने अराउंड एक से दो टेबलस्पून तेल गर्म कर लिया और अब गर्म तेल में हमें तड़का लगाना है। सो तड़के में यहाँ मैंने दो से तीन छोटी इलायची, तेज़पत्ता, आधी छोटी चम्मच कलौंजी, थोड़ा सा मेथी दाना, अराउंड वन टीस्पून जीरा राई और बड़ी सौंफ ले लिया। साथ ही तड़के में दो हरी मिर्च के साथ थोड़ी सी हींग और स्वाद के अनुसार हल्दी मिर्च भी ऐड कर ले। अब इन सारे मसालों को धीमी आंच पर तीस सेकंड के लिए एक साथ भुनना है। Then हमें तड़के में अराउंड एक कप कच्चा आम ऐड कर आम को मसालों के साथ दो से तीन मिनट के लिए भुनना है। Then around half teaspoon नमक ऐड कर स्लो टू मीडियम आंच पर आम को दस मिनट के लिए ढककर पकाएं और जैसे ही आम गल जाए इसमें अराउंड दो बड़े चम्मच देसी गुड़ ऐड कर ले। अब बस हमें गुड़ को मेल्ट होने तक पकाना है। जैसे ही गुड़ मेल्ट हो जाए धीमी आंच पर लौंज को तीन से चार मिनट के लिए हम ढककर पकाएंगे। That's it, कच्चे आम की लौंज बनकर रेडी है। इसे आप कम से कम एक हफ्ते तक नॉर्मल रूम टेम्परेचर पर स्टोर करके रख सकते हो। नेक्स्ट मैं यहाँ भरवा करेले बनाने के लिए मसाला तैयार कर रही हूँ। तो मसालों में यहाँ मैंने अराउंड आधा कप सूखा धनिया, वन फोर्थ कप बड़ी सौंफ, दो टीस्पून जीरा, हाफ टी स्पून कलौंजी और हाफ टी स्पून मेथी दाना लिया है। अब इन सारे मसालों को धीमी आंच पर दो से तीन मिनट तक भूनना है या फिर जब तक धनिया और सौंफ थोड़े लाल हो जाए और मसालों से अच्छी खुशबू आने लगे मसालों को तब तक भूनें। Then जब मसाले ठंडे हो जाए मिक्सर की हेल्प से मसालों को थोड़ा सा मोटा पीस कर तैयार करें। बहुत ज़्यादा बारीक मसाला नहीं पीसना है और ये मसाला आप एडवांस में पहले ही बनाकर रख सकते हो। सो भरवा करेले की सब्जी बनाने के लिए यहाँ मैंने अराउंड दो टेबलस्पून गर्म तेल में एक टेबलस्पून कद्दूकस किया हुआ लहसुन ऐड कर लहसुन को लाल होने तक भून लिया। Then तड़के में अराउंड दो बड़े साइज का बारीक कटा हुआ प्याज डाल प्याज को भी गोल्डन ब्राउन होने तक भूनना है। Then अब हमें अपने मसाले ऐड करना है। तो मसालों में यहाँ मैंने अराउंड हाफ टी स्पून हल्दी और वन टीस्पून लाल मिर्च ले लिया। Then around चार छोटे चम्मच भरवा करेले बनाने के लिए जो हमने मसाला बनाया है उसे भी ऐड कर ले। साथ ही around one and half teaspoon नमक मिलाकर मसालों को अच्छी तरह तेल अलग होने तक भुनना है।
सो भरवा करेले बनाने के लिए मसाला बनकर तैयार है। अब इस मसाले को थोड़ा ठंडा होने के लिए एक साइड में रख देंगे। और यहाँ मैं आपको एक टिप देना चाहूँगी। सो भरवा करेले बनाने के लिए हमेशा थोड़े मोटे और छोटे साइज़ का ही करेला ले, इससे करेले में मसाला भरने और कुक करने में आपको आसानी होगी। सो यहाँ मैंने करेले को अच्छी तरह धोकर then करेले को एक साइड से वीडियो में दिखाए गए तरीके से कट करके उसके अंदर जो भी बीज वगैरह थे उसे निकाल लिया। अब इन करेलों के अंदर हमें मसाला भरना है, लेकिन मसाला भरने से पहले जैसे ही हमारा बनाया हुआ मसाला ठंडा हो जाए उसमें अराउंड वन टीस्पून आमचूर पाउडर या चाट मसाला जो भी आपके पास हो डालकर मसाले को अच्छी तरह मिला ले। इससे आपके सब्जी में एक मज़ेदार टेंजी फ्लेवर आएगा। साथ ही मसाले में नमक वगैरह भी चेक कर ले, मसाला चटपटा होगा तो ही आपकी सब्जी मज़े की बनेगी। सो अब एक एक कर सारे करेलों में मसाला भर ले। सारे करेलों में मसाला भरने के बाद यहाँ अराउंड दो टेबलस्पून मसाला बच गया है, तो इस मसाले से मैं बच्चों के लिए कलौंजी वाले आलू फ्राई बनाऊंगी, लेकिन फ़िलहाल करेले को पकने के लिए रख देते हैं। सो यहाँ मैंने अराउंड दो से तीन टेबलस्पून ऑयल गर्म कर स्लो आंच पर अपने सारे करेले को ढककर पकने के लिए रख दिया। अब हर तीन से चार मिनट के बाद करेले को पलटकर हर साइड से हमें पकाना है। अब दूसरे चूल्हे पर यहाँ मैं कलौंजी वाले आलू फ्राई बना रही हूँ। सो भरवा करेले बनाते समय जो हमारा मसाला बच गया था उसी मसाले को यहाँ अराउंड एक टेबलस्पून गर्म तेल में डालकर हमें मसाले को एक से दो मिनट के लिए भूनना है। एंड then मसालों में अराउंड दो बड़े आकार में कटे हुए आलू ऐड कर आलू को मसालों में अच्छी तरह मिला ले और अब आलू को धीमी आंच पर ढककर तीन से चार मिनट के लिए पकने दे। Then जब आलू थोड़ा पक जाए हमें आलू में स्वाद अनुसार नमक और ब्लैक पेपर ऐड कर हल्के हाथों से आलू को पलटना है ताकि आलू नीचे की ओर से जले नहीं, लेकिन आलू को ज़्यादा ना चलाए वरना आलू टूट जाएंगे। जहाँ तक हो सके हल्के हाथों से चलाते हुए इस सब्जी को स्लो आंच पर ही पकाए। Then जब आलू अच्छी तरह पक जाए सब्जी में ऊपर से थोड़ी सी कसूरी मेथी और हरा धनिया ऐड कर ले। लीजिए कलौंजी वाले आलू फ्राई बनकर तैयार है। ये आलू दाल चावल या पूरी के साथ बहुत ही मज़े के लगते हैं। आलू की सब्जी तो बन गई, लेकिन करेले बनने में अभी समय है। सो हर थोड़ी देर में करेले को पलटते हुए धीमी आंच पर हम थोड़ी देर और पकाएंगे। साथ ही यहाँ मैं दाल में तड़का लगा रही हूँ। बच्चे करेले की सब्जी नहीं खा पाएंगे इसलिए उनके लिए यहाँ मैं लौकी वाली दाल बना रही हूँ। वैसे कुछ दिनों पहले मुझे कुकिंग से रिलेटेड एक कमेंट मिला था कि मैं दिन में कितनी देर और कितनी बार कुकिंग करती हूँ और मैं वीकेंड में कुकिंग करती हूँ या नहीं, स्पेशली कहीं बाहर घूमने जाना है तो मैं अपनी कुकिंग किस तरह मैनेज करती हूँ। सो अगर हर दिन के बारे में कहूँ तो वीकडेज में कम से कम मुझे दो बार और मैक्सिमम तीन बार कुकिंग करनी होती है। मेरे यहाँ ब्रेकफास्ट और लंच रोज़ बनता है, लेकिन लंच में कितना लेफ्ट ओवर है उस हिसाब से मैं अपना डिनर बनाती हूँ। सो अगर लंच के बाद कुछ नहीं बचा तो डिनर में सिंपल दाल रोटी या सब्जी रोटी बन जाएगी या वॉटेवर जो भी आधे घंटे में बन जाए। लेकिन अगर लंच के बाद इनफ दाल या सब्जी बची है तो डिनर में सिर्फ थोड़े से चावल या रोटी बनेंगे। और अगर मैं टाइम की बात करूँ तो ब्रेकफास्ट और डिनर में आधे घंटे में बना लेती हूँ, लेकिन लंच में मोस्टली हमारे यहाँ प्रॉपर दाल चावल सब्जी रोटी और सलाद बनता है। सो लंच बनाने में मुझे अच्छा खासा टाइम लग जाता है, ऑलमोस्ट डेढ़ से दो घंटे।
और रही बात वीकेंड की, तो अगर वीकेंड पर हम घर में ही हैं तो ट्राई करती हूँ कि मैं सिर्फ ब्रंच बनाऊँ, लेकिन अगर बाहर जा रहे हैं तो डाइनिंग भी बाहर कर लेते हैं। डिपेंड करता है कि हम कहाँ जा रहे हैं। करेले हर ओर से अच्छी तरह से पक गए हैं, सो मैंने स्टोव बंद कर दिया। एंड अराउंड एक बजे तक लंच मैंने बना लिया था। तो लंच में आज मैंने भरवा करेले, कलौंजी वाले आलू, आम का गुरम्मा और लौकी वाले चने की दाल के साथ रोटी, चावल और सैलड बनाया है। स्मैन को छोड़कर हम सब ने लंच कर लिया एंड समहाउ आज खाने से ज़्यादा उसका ध्यान खेलने में लगा हुआ है। सो मैं भी यहाँ टीवी पर सर्वाइवर लगाकर फिलहाल स्मैन को फीड कर रही हूँ। वैसे ये मेरा one of the favourite American show है जिसे मैं एनी टाइम देख सकती हूँ। फिलहाल तो सीजन फोर्टी देख रही हूँ, काफ़ी इंटरेस्टिंग है। सो अभी थोड़ी देर टीवी देखकर मैं किचन वगैरह क्लीन करूँगी एंड then आपसे मिलती हूँ। हाय ज्योति, आप अयांश के स्कूल की फीस और सिलेबस के बारे में पूछ रहे थे, तो अयांश वर्जीनिया के एक पब्लिक स्कूल का स्टूडेंट है। सो यहाँ भी इंडिया की तरह पब्लिक स्कूल में बच्चों की एजुकेशन फ्री होती है। सो केजी से लेकर ट्वेल्थ ग्रेड तक अगर अयांश ने पब्लिक स्कूल में ही अपनी एजुकेशन कंप्लीट की तो ट्वेल्थ ग्रेड तक यहाँ उसकी एजुकेशन बिल्कुल फ्री होगी। इवन पब्लिक स्कूल में यहाँ बच्चों को घर से स्कूल आने जाने के लिए जो बस फैसिलिटी प्रोवाइड की जाती है वो भी बिल्कुल फ्री होती है। और फिलहाल तो अयांश की छुट्टियां चल रही है, इस बार वो सेकेंड ग्रेड में होगा। सो एक बार अगस्त में स्कूल शुरू हो जाए then उसके सिलेबस भी मैं आपके साथ आगे किसी व्लॉग में शेयर कर दूंगी।
To circle here बेटा, काउंट करना है और यहाँ पे सर्कल करना है। Count.
One, three, four, four.
Very good.
अभी अराउंड दोपहर के तीन बज रहे हैं और घर का सारा काम डन कर फिलहाल यहाँ मैं रेस्ट कर रही हूँ। मीनवाइल मैंने सोचा कि इसमें को आइस पैक लगा दूँ, दिन में दो तीन बार आइस से ट्रीट करूँगी तो काफ़ी हद तक स्वेलिंग कम हो जाएगी। सो एक से दो घंटों की नैप लेने के बाद अराउंड पाँच बजे तक मैं उठ गई थी। Then आज छः बजे अयांशी कोडिंग क्लास होने वाली थी, तो बस क्लास शुरू होने से पहले मैंने बच्चों को रेडी कर उन्हें वाटरमेलन दे दिया। और फिलहाल मैं अपने डैडी के साथ बाहर खेल रहा है और यहाँ मैं भी अपनी कॉफ़ी लेकर अयांश के साथ बैठी हूँ।
Good right? Do like it? खा लो फिर।
कॉस्को में इस तरह के छोटे साइज़ के नान मिलते हैं, तो इन नान्स पर टमाटो केचप और चीज़ ऐड कर then इन्हें बेक कर यहाँ मैंने बच्चों के लिए सिंपल सा स्नैक्स बनाया है। साथ ही डिनर के लिए यहाँ मैं अपनी सब्जियाँ कट कर रही हूँ। सो लंच में आज मैंने जो भी बनाया था फिलहाल उनमें से अभी सिर्फ थोड़े चावल बचे हैं, बाकी करेले की सब्जी और लॉन्च मेरी फ्रेंड को भी बहुत पसंद है। तो जब भी हमारे घर कोई भी स्पेशल फूड बनता है एक दूसरे के साथ हम शेयर ज़रूर करते हैं। और आज मेरे बच्चों को पास्ता खाना था, वो भी अपने डैडी के हाथों से बना हुआ। तो फिलहाल यहाँ मेरे हस्बैंड बच्चों के लिए वाइट सॉस पास्ता बना रहे हैं। Then मैं भी हमारे डिनर के लिए सिंपल फ्राइड राइस बनाऊंगी।
सो, यहाँ बस मैं तेज़ आंच पर सब्जियाँ सौटे कर रही हूँ और जैसे ही सब्जियाँ अस्सी परसेंट तक कुक हो जाएगी, बस सब्जियों में स्वाद अनुसार सॉल्ट और पेपर के साथ थोड़ा सा अजवाइन और सोया सॉस ऐड करना है। दिन मेरे पास अराउंड एक कप दिन के लेफ्ट और राइस बचे थे, तो बस राइस को सब्जियों के साथ अच्छी तरह मिलाकर मैंने हमारा डिनर तैयार कर लिया। तो अब बस डिनर कर मैं अपना किचन क्लीन करूँगी। Then यहाँ गर्मियों में नौ बजे के बाद ही अंधेरा होता है, तो बाहर हम थोड़ा फैमिली वॉक करेंगे एंड then बस घर आकर सोने की तैयारी करना है। सो बस आज के लिए इतना ही। जल्दी ही मैं आपसे एक नए व्लॉग के साथ मिलूंगी, तब तक अपना ख्याल रखना और अगर ये व्लॉग पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।